दोस्तों UPSC ने अपने 2016 के रिजल्ट अनाउंस कर दिये और फिर से इस बार देश की बेटी नंदनी के आर ने टॉप किया तर्मश्कार दोस्तों मिरा नाम है मरीश और स्वागत है आप सभी का बहत पजी टेखनिकल चले कोई न कोई टॉप तो होना ही था लेकिन नंदने की कहानी कुछ अलग है नंदनी तीन बार फेल हो चुकी अब तक यह नो बच्चपन में सुना था कि थोमसल वाइडिशन ने हजार बार परयास किया फला ने सौ बार परयास किया वो इतनी बारा सफल रहे लेकिन कोई रियल प्रैक्टिकल बहुत कम देखने को मिलता है और दोस्तों किसी भी कॉंपटीशन की परप्रेशन कर रहे हैं आप या स्कूल लेवल पे हो, कॉलेज लेवल पे हो यार इनको देखके ना इंस्पायर होना बनता है और हैडवन स्राय वच्चन जी की वो कविदा बिल्कुल प्रूफ होती है कि लहरों से डूब कर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती तीन बार अटेंट देने के बाद चौत्ती बार में अब वो भी सीधा टॉप तो दोस्तो हमारी तरफ से एक और बहाना खतम हो गया कन्फ्यूज हो रहे हैं सायदा मैं क्लेर कर दूँ कि जो ही मैं कहते हैं कि भाई ये बंदा टॉप पर था या इसे तो टॉप होना ही था भाई ये नहीं होगा तो भाई कौन होगा अब है सुरू से था भाई ये अलग जिसकी तो बात ही अलग है तो अब ये कहानी खतम क्योंकि तीन बार फेल होके टॉप किया है अब है हम तो एक या दो बार ही फेल होते हैं तभी डिप्रेशन में मूड खराब, घर वाले को ताने दुनिया के ताने वो देना दे हम उल्टा कहता है भाई दुनिया जीने नी दे रही भाई एक या दो बार में तीन-तीन बार हो रहा इनका तो दोस्त आज से हम ये ताने देने या ये एकस्क्यूज देना बंद कर दें अपने आपको नहीं तो नीदा फाजली जी का एक बहुत बढ़िया सेर है कि ढून लो नकसे पे कोई और सहर इस सहर में तो सबसे मुलाकात हो गई तो ऐसा ही करेंगे फिर कहीं में पोस्ट पड़ भी रहा था इसके रिगार्डिंग और एक कहरा था कि मैं बार बार आईस का पेपर देता रहा लेकिन हर बार फेल होता रहा देरे देरे मुझे ये समझाया जब मैं दोस्तों के बीच खड़ा होता था तो वो कहते थे कि आप तेरा बोलने का तरीका बदल गया जहां कहीं भी किसी मंच पर जब मैं बैठता था तो किसी भी टॉपिक पर कुछ देर बोल पाता था बले मैं आ जाई ये सबना या नहीं बना लेकिन मेरे अंदर एक आदमिता आ गई कि जब आप पढ़ते हैं पढ़ते हैं निरंतर लगे रहते हैं कुछ सिखने को नहीं मिलता बहुत कुछ सिखने को मिलता अब वाकई दोस्त इनको देखके इंस्पायर होई है पहले से ही आयारस थी जॉब कर रही थी लेकिन फिर भी पढ़ाई की और सीधा टॉप किया अब फिर रिपीट करना चाहूँगा कि एगर कोई रिपोर्टर इनसे पूछेगा कि मैम सफलता तो आपको रात और रात मिल गए तो इनका साइद एही कहना होगा कि दोस्त तुम नहीं जानते ये रात कितनी लंबी थी तैंक यू सो मज़ दोस्तो जहन जय भारत